चार साल तक रहा कमपाउंडर फिर बना डॉक्टर खुला हस्पताल ट्यूप से कर दिया ओप्रेशन चप्रा में यूट्यूब देखकर ओप्रेशन करने वाले डॉक्टर को पुलिस ने 28 घंटे के अंदर पुलिस ने स्थानिय गर्खा थाना पुलिस और एसाइटी के सहयोग से गिरफतार कर लिया है इस कार रवाई को लेकर पुलिस की बड़ी सफलता मानी जा रही है आरोपी जिकित्सक की पहचान गर्खा थानक शेत्र के बबनिया गाउग निवासी अजित कुमार पुरी के रूप में हुई है फिलहाल पुलिस आरोपी फरजी डॉक्टर से पूछताच कर रही है जिसे पूछताच के बाद कानूनी प्रक्रिया के तहट न्यायाले भेजा जाएगा इस पी कुमार आशीश ने बताया कि 6 सितंबर 2024 को मनौरा थाना के भुवालपुर ग्राम निवासी गोलू कुमार शरीर में पत्री की शिकायत होने पर उप्रेशन के लिए उसके परिजन उसे लेकर गर्खाथाना के मोती राजपुर बजार स्थित गंपती सेवा सदन के फरजी डॉक्तर अजीद कुमार पूरी के पास पहुँचे जहां उप्रेशन के दौरान उनकी स्थिती काफी बिगड़ गई जिसके बाद उसे पटना ले जाया जा रहा था जहां रास्ते में ही उनकी मौत हो गई पुलिस टीम को सूचना प्राप्थ होने पर ततकाल गर्खा थाना में कान संख्या 572 बटा 24 दिनाग 7 बच के 9 मिनित दशमलब 24 धारा 105 बिएनस दर्ज करते हुए आगे की कारवाई शुरू कर दी गई बितक के शब को पोस्ट माटम करने के पश्चात परिजनों को सौप दिया गया जिसके उपरान परिजनों ने दाह संसकार कर दिया इसी क्रम में गर्खा थाना पुलिस टीन में इस घटना के अभियुक फरजी डॉक्तर अजीत कुमार पूरी ग्राम बबन्या पोस्ट पहारपूर थाना गर्खा को गिरफतार किया गया है आरोपी फरजी डॉक्तर अजित कुमार पूरी छप्रा में एक डॉक्तर की क्लिनिक पर चार बर्शों तक कमपाउंडर का काम किया था इस दोरान मेडिकल से जुड़ा की चनुभव हो गया जिसके बाद धर्माबागी मोतिराजपूर में अपना निजी क्लिनिक का शुरुआत कर दिया शुरू में ओप्रेशन के लिए छप्रा और अन्य जगहों से डॉक्तर को बुलाता था लेकिन 6 सितंबर को अपने से ही ओप्रेशन कर दिया चार साल तक रहा कमपाउंडर फिर बना डॉक्तर